जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, मैं राहुल राज। तो आज हम बात करने वाले हैं असम राइफल की नई भर्ती के बारे में, जिसमें आपको मैं बता दूं, जिन भाइयों का फिजिकल तगड़ा है उनका समझिए तो ज्वाइनिंग पक्का है, ठीक है ना। इसलिए कि जो असम राइफल की दौड़ होती है वहाँ थोड़ी दौड़ आपको यहाँ आपके नॉर्मल फील्ड की अपेक्षा वहाँ थोड़ा हार्ड होती है, इसलिए जो भाई के लिए दौड़ मस्त है उनका समझिए कि सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट रखा हुआ है। कितने परसेंट? हंड्रेड परसेंट आपका ज्वाइनिंग हो जाएगा। आपने दौड़ पास कर लिया तो समझिएगा फिफ्टी परसेंट चांस रहता है कि आपका सिलेक्शन हो गया, ठीक है ना। हम बात करेंगे इसमें किस किस पोस्ट पर भर्ती निकली है, क्या क्वालिफिकेशन है, कब से आपको रैली है। तो रैली के यहाँ तो ऊपर मैं डेट इशू कर दिया हूँ कि आपका एक अक्टूबर से रैली शुरू हो जाएगा, ठीक है ना। क्या अपडेट है इसके रिगार्डिंग भी हम बात करेंगे, ठीक है ना। तो अभी दे चलते हैं इसके डिटेल्स को, और कहीं भी डाउट हो तो कमेंट करिएगा, इसलिए कि आपके कमेंट के अनुसार ही सारा चीज़ अपडेट होते रहता है। इसलिए जो आपको डाउट रहेगा मन में ये आपको नहीं रखना है, ठीक है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले बता दूं, अगर आपको वीडियो में किसी प्रकार का डाउट हो तो कमेंट करें, और साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को शेयर और आपका चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मेरे प्यारे भाइयों, जैसे कि सबसे पहले बात करते हैं इसके संगठन, यानी आपका ये किसके अपडेट भर्ती होने, ये असम राइफल के अंतर्गत होने। पोस्ट का नाम शिल्पकार, जिसमें आपको देखिए अनेक पोस्टों पर भर्ती होने वाली है, इसलिए आपको शिल्पकार, जिसमें आपको ट्रेड्समैन भी है, आपको नर्सिंग असिस्टेंट भी है, आपको मेट भी है, ठीक है। किस किस पोस्ट पर इसका गारंटी देंगे। आपको वर्क सरकारी नौकरी, ये आपको परमानेंट जॉब होने वाला है, इसमें कोई आपको एक बार जॉब सिलेक्शन आपको लाइफ टाइम सेट, ठीक है ना, दोबारा वाली इसमें चांस नहीं है, ठीक है। ये आपको अधिसूचना आपको असम राइफल ट्रेड्समैन के अधिसूचना दो हज़ार चौबीस के अंतर्गत, ठीक है। मैं ऊपर बताया था शिल्पकार यानी आपको ट्रेड्समैन के अंतर्गत ये भर्ती होती है। इसमें हाँ, पैसा, पैसा इसमें अच्छा खासा है, आपको कोई पोस्ट टेंथ पे है, कोई आपको ट्वेल्थ पे, कोई ग्रेजुएशन पोस्ट भी ये भर्ती होने वाली है। ये आपका ऑनलाइन मोड है, आपको Apply Online करना है। क्या डेट है इसके रिगार्डिंग भी बात करेंगे आगे चल के। रैली की जो डेट है आपको एक अक्टूबर 2024 है। मैं आपको जिन भाइयों का थोड़ा सा भी दौर कमज़ोर है, अगर आप चाहते हैं कि आप असम राइफल में जॉब करें तो आज से ही उठिए और अपना दौड़ शुरू कर दीजिए कि आपके पास समय बहुत कम है। एक अक्टूबर आते आते टाइम नहीं लगेगा, आप देखते देखते आपका एक अक्टूबर आ जाता है। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि रनिंग जो मेरे भाई कर रहे हैं ना, जी जान से करिए, आपका सिलेक्शन पक्का होगा। आगे चलते हैं, आधिकारिक वेबसाइट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक डालूंगा जहां से आप ये देख सकते हैं।
तो मेरे भाई अब बात करते हैं आवेदन की प्रारंभिक तिथि। ये आपको अगस्त या सितंबर में आपको ये फुल नोटिस आ जाएगा कब से अप्लाई होने वाला है, ठीक है ना। आवेदन की अंतिम तिथि भी अभी सूचित नहीं हुआ है। मैं बता दूं आपको या अगस्त या सितंबर में इसकी फुल्ली नोटिस आएगा, जिसमें आपको फिर से एक वीडियो लेकर आऊँगा जिसमें आपको बताऊंगा उसमें क्या। लेकिन हाँ, इस वीडियो में आपको शॉर्ट नोटिस जारी कर दिया गया और बहुत चीज़ इसमें क्लियर कर दिया गया, इसलिए कि बच्चे सब तैयार हो जाएं, मेरे भाई तैयार हो जाएं कि आपको इस बार असम राइफल में ज्वाइन करना है। अगर ज्वाइन करना है तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही वीडियो में एक जय हिंद जरूर लिखे कमेंट सेक्शन में। देखिए शारीरिक दक्षता परीक्षा आपको एक अक्टूबर से शुरू हो जाएगा। देखिए एक अक्टूबर इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि हो सके तो आपने फॉर्म फिल किया, एक ही अक्टूबर का आपका फिजिकल पड़ गया तो क्या करिएगा। इसमें तो कोई ये नहीं है कि मेरा एक अक्टूबर का है तो मेरा दस अक्टूबर का होगा, ऐसा कुछ नहीं। कोई किसी का भी किसी डेट में हो सकता है, ये मत सोचिए। लेकिन हाँ, आपको सोच के चलना है कि मेरा आपका फिजिकल एक ही अक्टूबर को होने वाला है, तभी आप इसमें अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर पाएंगे और अच्छा खासा आपका सिलेक्शन ले पाएंगे, ठीक है ना। ये बात ध्यान में रखें। अब हम बात करते हैं आपको इसके एप्लीकेशन शुल्क के बारे में। जैसे कि आपको अप्लाई करना है तो सामान्य वर्ग, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस श्रेणी के उम्मीदवारों के लिए आपको सौ रुपया चार्ज लगेगा, ओनली फॉर किसके, सामान्य वर्ग, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए। और अगर आप एससी, एसटी और महिला श्रेणी से आते हैं तो आपका कोई प्रकार का पैसा नहीं लगने वाला है। जो पेमेंट करना है आपको ऑनलाइन करना है, credit card, debit card, UPI द्वारा आप पेमेंट कर सकते हैं, किसी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको पेमेंट करने में। तो मेरे प्यारे भाइयों, अब बात करते हैं आपको इसके वर्क एज में क्या क्या रिलेशन मिलेगा, कितना एज रहेगा, इसका रिगार्डिंग बात। सबसे पहले बात कर दीजिए आपका न्यूनतम एज आपको अठारह साल होना चाहिए और साथ ही आपको अधिकतम आपको तेईस वर्ष होना चाहिए। इसके बीच अब आपका डेट ऑफ बर्थ है तो अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप अट्ठारह से और तेईस के बीच आते हैं जनरल और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एस सी एस टी आते हैं, ओ बी सी आते हैं तो आपको एज में छूट मिलेगा, ठीक है ना। जैसे कि मैं बता दूं आपको तीन वर्ष किसके लिए, ओबीसी वाले को, और एस सी एस टी किसके लिए आपको पाँच साल एस सी एस टी को छूट मिलेगा। क्या आपका और आगे बात करते हैं किस किस पोस्ट में कितना आपको मांगा जा रहा है। जैसे कि पोस्ट का नाम है पुल और सड़क निर्माण की जो भर्ती होगी उसमें आपको दसवीं पास होना चाहिए, साथ ही आपको डिप्लोमा की आवश्यकता पड़ेगी जिसमें आपका एज अठारह से तेईस रहने वाला है। यही हम बता दें अगर आप सामान्य वर्गों से हैं या ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से हैं तो अठारह से तेईस, ओ बी सी हैं तो अठारह से छब्बीस, एस सी एस टी हैं तो अठारह से अट्ठाईस एज होने वाले हैं। मतलब अपने तीन साल और पाँच साल जोड़ लीजिए, इसमें कोई ये बड़ी बात नहीं है। अब बता दें सफाई कर्मचारी ओनली फॉर दसवीं पास हैं, निश्चिंत होकर अप्लाई कर सकते हैं। हम बात करेंगे कि सफाई कर्मचारी में कितनी पोस्टों पर यह भर्ती होने वाली है, इसका भी एज अठारह से तेईस रहने वाला है।
हम फिर बात करें धार्मिक शिक्षक, ये स्नातक यानी आपको स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। आपको रेडियो ऑपरेटर के लिए आपको दसवीं पास और साथ ही आईटीआई पास होना चाहिए। रेडियो मैकेनिक के लिए दसवीं पास या और डिप्लोमा, या तो आपके पास ट्वेल्थ पास हैं और पीसीएम मतलब फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। लैब सहायक के लिए आपको दसवीं पास होना चाहिए, अठारह से तेईस एज होना चाहिए। नर्सिंग सहायक के लिए आपको दसवीं पास होना चाहिए। पशु चिकित्सा सहायक के लिए आपको सिंपली दसवीं पास होना चाहिए और साथ ही आपको चिकित्सा विज्ञान में आपको डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है ना। जितने भी नर्सिंग वाले हैं ना उसमें देखिए, अब देखिए सबसे आसान ये आपका आया नर्सिंग क्या बोलते हैं पैरामेडिकल में सिंपली आपको दसवीं पास होना चाहिए, ठीक है ना। और आपको अट्ठारह से तेईस अच्छा खासा ये जॉब होता है, ठीक है ना। ये आपको जॉब एक सिंपल जॉब आपके हॉस्पिटल वगैरह में लगने वाले हैं। धोबी पोस्ट पर अगर आप जाना चाहते हैं तो सिंपली दसवीं पास है और साथ ही आपका एज अट्ठारह से तेईस होने वाला है। अब आपके क्वालिफिकेशन तो मैं बता दिया किस किस पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन है। अब बता दूं आपको किस पोस्ट के लिए कितना आपको सीट है, ठीक है। जैसे पुल और सड़क निर्माण वाले में आपको सत्रह सीट है। सफाई कर्मचारी में सबसे ज़्यादा सीट आपको रखे गए हैं, आपको छः सौ दस सीट है, ठीक है। धार्मिक शिक्षक में नौ है, आपको ऑपरेटर में वाले में रेडियो ऑपरेटर वाले में पाँच सौ उनतीस पोस्ट है, रेडियो मैकेनिक वाले में बावन है, हस्ताक्षर में अड़तालीस है, सहायक में आपको तेईस है, आपको नर्सिंग सहायक में बारह है। आपको इसी प्रकार सीट बांटा गया। टोटल सीटों की संख्या कितनी है, आपको चौदह सौ पच्चीस सीटों पर यह भर्ती होने वाली है, ठीक है। आप जिस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं उस पोस्ट के लिए आप ही जरूर फॉर्म को फिल करिएगा। आगे चलते हैं। अब सबसे बड़ी बात आती है आपको हाइट के अनुसार कितना आपका हाइट रहना चाहिए, इसके रिगार्डिंग ही बात कर ले। तो ऐसे ऊंचाई की बात कर ले, आपको 170 सेंटीमीटर होना चाहिए, आपको कम से कम 170 सेंटीमीटर होना चाहिए और उसके ऊपर हो तो कोई दिक्कत नहीं है। अब बात कर ले महिला वर्गों के लिए आपको एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर आपका न्यूनतम हाइट होनी चाहिए, उससे ज़्यादा हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, आपको भी पता है, ये हम बताने वाली चीज़ नहीं है। चेस्ट लिया जाएगा पुरुष को आपको नॉर्मली 80 से पचासी सेंटीमीटर आपको लिया जाएगा। दौड़ जो होंगे आपको पुरुष वर्गों के लिए आपको 24 मिनट में आपको 5 किलोमीटर की दौड़ पूरी करनी है। लेकिन हाँ मैं बता दूं वहाँ हिल एरिया है, मतलब पहाड़ी इलाका है, थोड़ा आपको समय ज़्यादा लग सकता है, इसलिए आप जरूर प्रयास करें कि कम समय में आप अपना दौड़ को कंप्लीट करें, ठीक है। बात कर ले महिलाओं के लिए आपको 8 मिनट 30 सेकेंड में आपको 1600 मीटर की रनिंग कंप्लीट करना है। अब बात करते हैं आपको सिलेक्शन प्रोसेस किस प्रकार रखा जाएगा। तो जैसे कि सबसे पहले आपको फिजिकल टेस्ट देना है, यानी आपको जिस दिन आपको फिजिकल्स होगा उस दिन आपको फिजिकल्स क्वालिफाई करेंगे, फिर आपके उसके बाद दस्तावेज आपको डॉक्यूमेंट चेक किया जाएगा, फिर ट्रेड टेस्ट होगा। अगर आप जिस ट्रेड से फॉर्म फिल कर रहे हैं उसका आपको ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा। उसके बाद आपको घर आ जाएगा, फिर आपको एक या दो मंथ फिर बाद आपको वो लिखित परीक्षा के लिए आपको बुलाया जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपका कौशल परीक्षण होगा, ठीक है। उसके बाद आपका मेडिकल्स होगा, उसके बाद फाइनल अंतिम चरण हो जाएंगे और आपका ज्वाइनिंग असम राइफल में सिलेक्शन हो जाएगा। और अपने गर्व से अपनी वर्दी के साथ अपना फोटो लगाइए, कहीं लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है।
अब आगे बात करते हैं, आपको इसमें वस्तुनिष्ठ प्रश्न होते हैं, ठीक है ना। ये आपको जो परीक्षा होंगे आपको वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहेंगे। ओएमआर शीट के आधार पर पिछली बार भर्ती में ओएमआर शीट पर हुआ था, आगे हो सके तो आपको ऑनलाइन किया जा सके, लेकिन अभी तक के अनुसार आपको ओएमआर के आधार पर एग्जाम लिए जाएंगे। आपको जिस क्वालिफिकेशन के अंतर्गत है उसकी अपेक्षा आपकी भर्ती के अनुसार आपको क्या होगा, क्वेश्चन रहने। अगर टेंथ पे है तो टेंथ के लिए क्वेश्चन रहेगा, ट्वेल्थ है तो ट्वेल्थ, सबका तो एक हो नहीं सकता, ठीक है। और केवल नीले और ब्लैक पेन का ही आप उपयोग करिए, तो आप जानते भी हैं, ठीक है। गलत पर निगेटिव मार्किंग नहीं है, ये बात में अच्छा खासा है। हिंदी और इंग्लिश दो भागों में आपको आपका क्वेश्चन रहेंगे। आगे चल अब बात करते हैं किस किस श्रेणी से कितना क्वेश्चन रहेगा, ये आपको बता दें। अगर आप जीके जीएस की बात कर ले, आपको इसमें करेंट अफेयर भी आ सकता है, पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स के रहेंगे, ठीक है। अंक मतलब आपकी मैथ की बात कर ले, आपको पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स के रहेंगे। आपको तर्क यानी रीजनिंग की बात कर ले, पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स रहेंगे। इंग्लिश की बात कर ले, आपको पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस मार्क्स रहेंगे। टोटल समय अवधि दो घंटा यानी आपको एक सौ बीस मिनट का समय रहेगा और टोटल क्वेश्चनों की संख्या सौ रहने वाली है। तो मेरे प्यारे भाइयों, मतलब लगभग मैंने सारे डिटेल्स अपडेट कर दिया। अगर आपके बाद इसके बाद भी कोई डाउट हो तो कमेंट कर सकते हैं, हर एक कमेंट का रिप्लाई आपको दिया जाएगा। जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।